प्रेके बाद इक बाद फिर से आपका स्वागत है चली रुक करेंगे एक बड़ी खबर का अंबेटका नगर में पुलिस और बदमाश के बीच में मुटफेड हुई है बदमाश विने कुमार और बिन्नू सेंग गिरफतार कर लिया गया है बदमाश पर 18 से जादा मामले दर्श है जैदपूर्ट थाने का हिस्ट्री शीटर है बदमाश विने और वारन के बाद में फराण चल रहा था विने कुमार अली गंच के इनामिया पुल के पास में मुटफेड हुई जिसके बाद में पुलिस ने गिरफतार कर लिया तो बदमाश विने कुमार और फबिन्नू जो कि काई दिनों से फराण चल रहा था बदमाश और पुलिस के बीच में मुटफेड हुई जिसके बाद में गिरफतारी हो चुकी है और इटावस एक बड़ी खबर मिल रही है जहां पर घूस मांगने पर मामला दर्श किया गया है साथ अदालत कर्मियों के खिलाफ में मामला दर्श गुआ है वकील से पांसो रुपए की घूस मांगने का ये मामला है ब्रसचार, निवारन, अधिनियम के एक तहत में मामला दर्श किया गया स्विल लाइन थाने में दर्श कराए गया है मुकदमा अदालती नकल देने के एवच में पैसे मांगे गये थे तो बड़ी खबर आपको बता रहे है वकिल से 500 रुपए मांगे गए थे घूस के तौर पर जिसके बाद में इस पूरे मामले को लेकर अब जाज की की जाएगी तो एक बड़ा मामला आपको बता रहे हैं बड़ी खबर है ब्रस्ट्रचार निवारन अधिनियम के तहट में मामला तर्श किया गया नौईडा के बहु चर्चित निठारी कान पर इलाबाद हाई कोट आज अपना फैसला सुनाएगी सुरेंद्र कोली और मनिंदर सिंग पंधिर की फांसी की सजा के खिलाफ में अपीलों पर हाई कोट अपना फैसला सुनाएगी सीबी आई कोट गाजियबाद ने दोशी करार देते हुए फांसी की सजा सुनाई तिस से पहले आई कोट ने लंबी चली बहस के बाद में अपीलों पर 15 सितंबर को फैसला सुरक्षित रख लिया था कोली पर कई लड़कियों की निर्शन्स हत्या और बलतकार करने के आरोप में फांसी की सजा के खिलाफ अपील दाखिल की गई थी पंधेर को भी तीन मामलों में फांसी की सजा मिली है नौईडा की पंधिर की कोटी में निठारी गाउं की लड़कियों को लाकर खत्या की गई थी और इस पूरे मामले को लेकर गाज़बाद की कोट पहले ही सजा सुना चुकी है और जिसको चुनौती दी गई थी हाई कोट में हाला की कोट ने अपना फैसला सुनाई भी कोट यूपी के फदेपोर जिले में हिस्ट्री शीटर के पिता की बाइक सवार हमलावरों ने गूली मार कर हत्या कर दिये पुरानी अदालत में इस वारदात के बाद से इलाके में खड़कम पुमश्किया घटना के बाद में एस्पी उदेशंकर सिंग फॉरंसिक टीम के साथ में मौके पर पहुंशे और घटना इस्थल की जाच पड़काल के साथ ही एस्पी ने बताई कि पुरानी रंजुश के चलते परिवार के ही दो युखकों पर हत्या करने का आरोख है इस पूरे मामले में केस तर्च कर आरोपियों की गरफ्तारी के लिए पुलिस ने तीन टीमे लगाई है कि इनके ओंपे लगवग 64-65 परस है साइकिल से कहीं से आ रहे थी और दो लोगों के द्वारा इनकी हत्या करना बताया जा रहा है राए बरेली में कोरोना ने एक बार फिर से दस्तक दे दे है राए बरेली में आश्या बहु समेट दो लोग कोरोना पॉसिटिफ पाई गये है दोनों मरीजों को घरوں में ही कारेंटीन किया गया है जगातपूर थाना शेतर के रहने वाले हैं एक बरेस तो वहीं एंटिजन जाच में दोनों के रिपोर्ट नेगेटिव आई थी जिसके बाद में जब ITPCR जाच की गई तो उनमें दोनों कुरोना पॉसिटिव पाई गए जिसके बाद में घरों में ही कॉरिंटीन किया गया है और शंबल सा एक बड़ी कबर मिल रही है नवरातर में मंदिर समीती का नोटिस छोटे कपड़े पहन कर मंदिर में आने पर रोक लगाई गई है आमर्यादित कपड़े पहन कर आने पर रोक लगाई गई है मंदर में बोड लगा कर रोक लगाई गई है संभल के चामुंडा मंदर का मामला देखे बीते दिनों भी ऐसा देखा गया था कि छोटे कपड़े पहन कर आमर्यादित कपड़े पहन कर मंदर ना आने की अपील की गई है और ऐसे में एक बार फिर से बोर्ड लगाया क्या है यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए आप देखते रहे हैं न्यूज एटीन